नमस्कार, Badi Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं अदिति राजपूत। तो शुरुआत इस वक्त की हम तीन बड़ी खबरों के साथ यहां पर करने जा रहे हैं। सबसे Badi Khabar जो इस वक्त आ रही है, पढ़ाई का जो दबाव है उसके चलते छात्रों पर किस कदर वो बढ़ता जा रहा है। इस दबाव के चलते लगातार खुदकुशी के मामले जो हैं वो सामने आ रहे हैं और अब दो जगहों से ये दुखद खबर आई है। आईआईटी मद्रास के छात्र और कोटा में पढ़ाई कर रही छात्रा ने अपनी जान दे दी है। दूसरी खबर उत्तर प्रदेश के किसानों से जुड़ी हुई है, जहां पर किसानों की जो पंचायत है उसका सिलसिला लगातार जारी है, क्योंकि चाहे आलू के किसान हो या गन्ना के किसान अपनी मांगों को लेकर एक बार फिर सड़कों पर हैं, आंदोलन कर रहे हैं। और तीसरी खबर जो है वो अब आपको बताते हैं, प्याज किसानों से जुड़ी हुई होगी, जो कि अपनी मांगों को लेकर नासिक से मुंबई तक कूच कर रहे हैं। ये प्याज किसान हैं जो पैदल मार्च कर रहे हैं और सरकार की सब्सिडी की जो पेशकश है उससे ये किसान जो है वो पूरी तरह से नाखुश हैं। तो इन तमाम बड़ी खबरों पर हम नजर डालेंगे, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले और सबसे बड़ा जो मामला है वो है छात्रों की खुदकुशी का मामला, जिसने सबको यहाँ परेशान कर दिया है। पढ़ाई के दबाव के चलते बच्चों की खुदकुशी के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। अच्छे अंक लाने का दबाव, सबसे आगे रहने का दबाव हमारे बच्चों की जान ले रहा है। छात्र अच्छी पढ़ाई के लिए अपने घरों से, अपने माता-पिता से दूर चले जाते हैं और उसके बाद घर से दूर वो कंपटीशन में घिरते जाते हैं। कोई संस्थान छात्रों की मानसिक सेहत को लेकर ज़्यादा गंभीर नज़र बिल्कुल नहीं आता है और ऐसे में छात्र लगातार दबाव में रहते हैं, कभी समाज का तो कभी खुद का। लेकिन इस सब के बीच आगे बढ़ने की जो परिभाषा गढ़ी गई है वो उसमें बदलाव की सख्त ज़रूरत महसूस होती है। बड़ा सवाल है कि कैसे छात्रों की जो खुदकुशी के ये मामले हैं वो रुकेंगे। फिर से खुदकुशी के दो केस सामने आए हैं। पहला है राजस्थान के कोटा से, जहां दादाबाड़ी इलाके में कोचिंग में पढ़ने वाली छात्रा ने हॉस्टल में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। ये छात्रा बिहार के पश्चिमी चंपारण की रहने वाली थी और कोटा में रहकर नीट की तैयारी कर रही थी। दो दिन पहले ही उसके परिजन उससे मिलने आए थे। बताया जा रहा है कि टेस्ट में कम नंबर आना और हॉस्टल में ठीक खाना न मिलने को लेकर ये छात्रा तनाव में चल रही थी। हालांकि पुलिस को घटनास्थल से अभी तक कोई Suicide नोट बरामद नहीं हुआ है। छानबीन इस मामले की जारी है। और वहीं जो दूसरा मामला है वो आईआईटी मद्रास का है। यहाँ बीटेक थर्ड ईयर के एक छात्र ने हॉस्टल के कमरे में फांसी लगाकर अपनी जान दे दी। पुलिस के मुताबिक मृतक छात्र के साथियों ने बताया कि छात्र पढ़ाई को लेकर तनाव में था। तो यहाँ पर पहले हम आपको दिखाने जा रहे हैं कोटा का मामला, दिखाते हैं हमारे सहयोगी हर्षा कुमारी सिंह की रिपोर्ट।
18 साल की लड़की शंभुल प्रवीण बिहार के चंपारण से कोटा आई थी नीट की तैयारी करने, लेकिन उसने खुदकुशी कर ली। मार्क्स कुछ कम आ रहे थे, हॉस्टल में मन भी नहीं लगता था। माता-पिता उसे दूसरी जगह शिफ्ट करने आए थे। नया कमरा ढूंढने के लिए बाहर गए और जब वापस आए तो देखा दरवाजा अंदर से बंद था।
नीट की तैयारी कर रही थी।
कब आए थे कोटा में?
ये पिछले साल जून में मैं एडमिशन कराया था।
हम्म।
थी।
पढ़ाई में कैसी थी?
फिर पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। जब मैं ला के यहाँ कराया था, इतना लॉकडाउन बीतने के बाद भी उसका करीब सेवेंटी नाइन परसेंट मार्क्स था। मैं लेके आया था इधर, इधर भी बहुत अच्छी थी। उसका इन्वेस्टिगेशन वगैरह कराया, पढ़ाई बहुत अच्छी थी।
पिछले साल आईआईटी और नीट की तैयारी करने आए बच्चों में से 15 ने आत्महत्या कर ली। इनमें से ज्यादातर बच्चे बिहार के थे। कोटा में पढ़ने वाले बच्चों में भी बड़ी संख्या बिहार के हैं।
कोटा में अच्छा एक माहौल मिलता है पढ़ाई का, जो और अपने यहाँ नहीं है, बिहार में नहीं है, इसलिए कोटा आते हैं पढ़ने के लिए बच्चे यहाँ से।
वहाँ से स्टूडेंट या माहौल के कारण आते पढ़ने के लिए, वो मेन है।
वहाँ सारी चीज़ें नहीं मिल पाती।
हाँ, उतना सुविधा नहीं है।
बच्चों का कहना है कोटा में बिहार से ज़्यादा अच्छी तैयारी करने का अवसर मिलता है। एक को देख के दूसरा बच्चा आता है और बेरोजगारी की दर भी बिहार में ज़्यादा है। इन सब वजहों से डॉक्टर इंजीनियर बनने का सपना देखने वाले बच्चे कोटा फैक्ट्री में खिंचे चले आते हैं।
बिहार में अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है तो उसके वजह से सब सारे पेरेंट्स चाहते हैं कि उनका बच्चा भी एम्प्लॉयड बने, खुद सेल्फ डिपेंडेंट बने।
मेरा फैमिली बैकग्राउंड उतना अच्छा नहीं था तो मतलब मुझे लगा कि मुझे पढ़ के, क्योंकि आगे देखना पड़ेगा, ऐसे में तो नहीं ना होगा, क्योंकि आगे किसी न किसी को बढ़ना पड़ेगा, उससे ही तो फिर एक फैमिली का लाइक इम्प्रूवमेंट होगा ना।
मनोविशेषज्ञ भी मानते हैं कि कोटा में बच्चा जितनी दूर से आता है उसके माता-पिता की उम्मीदें उतनी ही ज़्यादा होती हैं और अगर परिवार ने लोन लिया है या मध्यम वर्ग से है और फीस जुटाना मुश्किल है तो इसका बोझ भी बच्चों के दिलो दिमाग पे पड़ता है।
जो आदमी जितनी दूरी से आता है उसकी उम्मीदें उतनी लंबी होती हैं, तो ज़्यादा उम्मीदों से जब बच्चा आएगा और उसको जब उम्मीदें ऐसा लगेगा उम्मीदें शायद खरे नहीं उतरने वाली हैं, तब वो उम्मीदें टूटती हुई नज़र आती हैं। तो नेचुरली जो एक मानसिक तनाव आता है और फिर उस मानसिक तनाव को संभालने वाला जब उसको कोई नहीं मिलता है तो Suicide जैसे कदम कई बार उठा लेता है।
पूरे भारतवर्ष से आते हैं, लगभग डेढ़ पौने दो लाख बच्चे विभिन्न पीजी हॉस्टल्स में रह कर के और कोचिंग की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं। बिहार से बच्चे क्यों ज़्यादा आ रहे हैं? अब इनडायरेक्टली तो मुझे ऐसा लगता है शायद वहाँ पे बेहतर कोचिंग की व्यवस्थाएं नहीं होंगी, इसलिए आ रहे हैं।
जाहिर है पिछले एक साल में कोटा में 15 से ज़्यादा स्टूडेंट्स खुदकुशी कर चुके हैं। इन घटनाओं को लेकर चिंतित होने की ज़रूरत है। कोटा से शाकिर अली के साथ जयपुर से हर्षा कुमारी सिंह, NDTV India.
तो छात्रों की खुदकुशी की खबर सुनकर सबसे पहले अगर कोई नाम, कोई जगह का नाम अगर जहन में आ रहा है तो वो कोटा का आ रहा है और यहाँ से बहुत ज़्यादा मामले खुदकुशी के सामने आए। तो आपको कुछ आंकड़े हम यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहला जो हैरान करने वाला मामला है वो ये है कि कोटा में साल 2023 में ही खुदकुशी के पाँच केस जो हैं वो यहाँ पर सामने आ चुके हैं। 16 जनवरी 2023।
को यूपी के अली राजा ने कोटा में खुदकुशी की थी। 30 जनवरी 2023 को यूपी के जो रणजीत हैं, उन्होंने यहाँ पर अपनी जान ले ली थी। उसके बाद 3 फरवरी का मामला सामने आया जब एक छात्रा ने दसवीं मंजिल से कूदकर अपनी जान ले ली। 23 फरवरी को नीट की तैयारी कर रहे अभिषेक ने जान दे दी और अब बिहार की रहने वाली ये छात्रा जिसकी खबर आई है शंभूल परवीन, इसने अब खुदकुशी कर ली है। तो साल की शुरुआत से लेकर अब तक कोटा में ये पांचवा मामला है जिसने सबको परेशान करके रख दिया है। तो हमारे साथ हमारी सहयोगी हर्षा कुमारी सिंह जुड़ रही हैं। हर्षा, कोटा में अगर हम बात करें सिर्फ इसी साल यानी ढाई महीने में खुदकुशी के पांच मामले सामने आ चुके हैं। पहले भी आप कोटा गई थी जब पिछला मामला खुदकुशी का आया था, आपने वहां पर तमाम लोगों से बातचीत की थी। क्या वाकई हर्षा कोई कोशिश हो रही है छात्रों की मानसिक सेहत को लेकर, क्योंकि कहीं ना कहीं ये इंस्टीट्यूशन की भी जिम्मेदारी होती है कि क्योंकि वो अपने परिवारों से दूर आए होते हैं, कम उम्र होती है, बहुत दबाव होता है बच्चों पर।
देखिए, जिम्मेदारी सबकी है इसमें और अब देख रहे हैं कि हर साल ये जो केसेस हो रहे हैं, खासकर कोविड के बाद जब सब कुछ सामान्य हो गया, बच्चे वहाँ रुक रहे रह रहे हैं, तो लगता है कहीं ना कहीं कोई बड़ी चूक है, इसलिए इस पे काबू नहीं पा रहा है। सबसे पहले माता पिता की जो महत्वाकांक्षाएं हैं, एम्बिशन है। दूसरा है जो कहें ना कहें लेकिन बच्चों पे दबाव है। अगर आपने लोन लिया है, अगर आपने ज़मीन बेची है, अगर आपका जो आपकी इनकम है वो अलाउ नहीं करती है कि बच्चे को आप इतना पैसा दें, लेकिन आपको आप देने पे मजबूर हैं, तो कहीं ना कहीं वो दबाव पड़ता है। दूसरी ओर जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स है उसमें जिस तरह से कोचिंग बैचेस बनाए जाते हैं, जो सबसे अच्छा करता है उसको आगे के बैच में, जो अच्छा नहीं करता है वो पीछे के बैच में। वहां पे जब मैं गई थी, बच्चे मेरे को बता रहे थे कि हम एक दो घंटे भी ज्यादा सो लेते हैं तो हम स्ट्रेस में आ जाते हैं। अब ये सोचने की बात है कि कोई 16, 17, 18 साल का बच्चा अगर एक दो घंटे ज्यादा सो लेगा और उसको स्ट्रेस होगा तो कितनी दुख की बात है, मतलब ये इनका बचपन है और इस तरह का स्ट्रेस क्या जरूरी है इनको झेलवाना। दूसरी ओर है कि जो नीट के जो पेपर्स हैं या जो नीट या आईआईटी के लिए जो छात्र मेहनत करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, फिर भी जो सीट्स हैं बहुत लिमिटेड हैं और वहां जाके फिर और भी पढ़ाई बहुत ज़्यादा कठिन है। तो डॉक्टर इंजीनियर बनना एक सामाजिक भी दबाव है, सब चाहता है कि उनका बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। दूसरा आप देख रहे हैं अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, उसके कारण भी यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश से बच्चे यहाँ पर कोचा में, कोटा में पढ़ने को आ रहे हैं। तो ये सब तमाम रीजंस हैं। प्रशासन ने कुछ हद तक कोशिशें की है, उन्होंने कहा है कि आप मंडे को टेस्ट मत रखिए ताकि सैटरडे संडे फ्री रहे, लेकिन बच्चे साफ कहते हैं कि अगर वो थोड़ा सा एक हफ्ता क्या एक दिन भी अगर उनकी पढ़ाई गड़बड़ हो जाती है तो वो पूरा सिस्टम से बाहर हो जाते हैं, रूटीन से बाहर हो जाते हैं। इसका मतलब है कि पढ़ाई जो है सबसे बड़ा प्रेशर जो है, प्रेशर पॉइंट है वो पढ़ाई है। सेकंड प्रेशर पॉइंट है माता पिता की आकांक्षाएं। तीसरा प्रेशर पॉइंट ऑफ कोर्स है कि बच्चे खुद इस कंपटीशन की दौड़ में कुछ बनना चाहते हैं। अब आप देखिए वो पढ़ाई को लेकर थोड़ी उदास थी, वो कह रही थी कि मम्मी मेरे साथ आके रहेगी। ये शंभुल प्रवीण के जो पिता है उन्होंने बताया कि माँ वहाँ मूव करने को तैयार थी ताकि बच्ची को अच्छा घर का खाना मिले। फादर एक दूसरा कमरा ढूँढने जाते हैं और बच्ची वहाँ पर Suicide कर लेती है। आप सोचिए कि आ, मतलब कितना कितनी दुख की बात है ये। और तीसरी बात ये भी है कि जो कोटा में जो जब मैं गई थी वहाँ पे जो बच्चों ने मेरे को बताया था कि जो हॉस्टल में जो लोग रहते हैं या पेइंग गेस्ट में रहते हैं उनको कुछ नहीं, उनको एटीएम जैसे ट्रीट किया जाता है, बस उनको कमरा दो और उनसे पैसे लो। वो कैसे हैं, वो आपस में बातचीत कर रहे हैं, उन्होंने खाना खाया कि नहीं खाया, अ, अकेला बच्चा कमरा में रो रहा है तो क्यों रो रहा है, कोई दरवाज़ा खोल के तक नहीं देखता, देखता है। और ये जो सक्सेस है, this is the biggest failure in the success of Kota.
बिल्कुल हर्षा, बहुत बड़ी बात आपने यहाँ पर कही है कि किस तरह से ये सबकी जिम्मेदारी बनती है कि किस तरह से जो छात्रों पर दबाव आ रहा है उसको लेकर काम करें, उनकी मानसिक सेहत पर काम करने की ज़रूरत है। एक परिवार के तौर पर, एक समाज के तौर पर, एक संस्थान के तौर पर सबको अपनी अपनी जिम्मेदारियां जो हैं वो निभानी पड़ेंगी। और अब जो हम जिस मामले की तरफ बढ़ रहे हैं वो आईआईटी मद्रास से सामने आया है, जहां पर बीटेक थर्ड ईयर का जो छात्र है उसने हॉस्टल के कमरे में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। पुलिस के मुताबिक मृतक छात्र जो है उसने, उसके जो साथी हैं उन्होंने ये बताया था कि छात्र पढ़ाई को लेकर लगातार तनाव में वो चल रहा था, परेशान चल रहा था। वो अपने दोस्तों से ये बात भी करता था कभी कभी कि उसके, उसका जो परफॉर्मेंस है उसको लेकर वो प्रेशर में रहता था। तो शिक्षा मंत्रालय ने दिसंबर 2021 के जो आंकड़े जारी किए थे उसके बारे में भी अगर हम आपको बताएं तो 2014 से आईआईटीज जो हैं उसमें आत्महत्या से जो 34 मौतें हुई हैं उसमें से जो 18 मामले हैं वो आपको बता दें कि ओबीसी और अनुसूचित जाति समुदाय से हैं। तो ये वाकई में परेशान करने वाली बात है, क्योंकि यहाँ पर ये भी एक एंगल आता है कि जो निचले तबके से आते हैं या जो कमज़ोर तबके से आते हैं उन छात्रों को कहीं ना कहीं भेदभाव झेलना पड़ता है। ये बात किसी से छिपी नहीं है, भले ही संस्थान बार बार इन आरोपों को खारिज करते हैं, लेकिन अक्सर आईआईटी से, आईआईएम से इस तरह की खबरें कई बार सामने आई हैं कि छात्रों के साथ भेदभाव हुआ जो आर्थिक रूप से कमज़ोर तबके के थे या जो पिछड़े तबके के थे, और उसके बाद उन्होंने इस तरह का कदम उठा लिया क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा कई बार उनके साथ बुरा व्यवहार हुआ, जिसके चलते जिसे वो बर्दाश्त नहीं कर पाए, अपने परिवार वालों से भी वो शेयर नहीं कर पाए। तो यहाँ पर कुछ कुछ और आंकड़े जो हैं वो भी हम यहाँ पर आपको बताते चलते हैं कि क्या-क्या यहाँ पर हुआ है। जिस तरह से आईआईटीज़ के जो मामले सामने आए हैं उसका यहाँ पर हम आपको मामला बता रहे हैं। रोज़ाना लगभग छः छात्र जो हैं वो पढ़ाई में नाकामी के कारण अपनी जान ले लेते हैं। 2014 और अक्टूबर 2022 के बीच आंध्र प्रदेश और सिर्फ तेलंगाना की अगर हम बात करें यहाँ पर तो आईआईटीज़ में 15 छात्र जो हैं उन्होंने खुदकुशी कर ली है, जो अपने आप में बेहद दुखद है ये मामला। दिसंबर 2019 की बात करें तो मानव संसाधन विकास मंत्री जो हैं उन्होंने संसद को बताया था कि पिछले पाँच सालों में आईआईटीज़ और आईआईएम के 60 छात्र जान दे चुके हैं और इन 60 में से 23 आईआईटी में 50 और 20 आईआईएम में 10 छात्रों ने खुदकुशी की थी। अगर हम बात करें कि कौन-कौन से ये आईआईटीज़ हैं तो IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Kharagpur, IIT Madras और आईआईटी हैदराबाद जो हैं वहाँ पर ये मामले सामने आए हैं और पाँच साल में सबसे ज़्यादा आत्महत्याएं जो हैं वो यहाँ पर दर्ज हुई हैं, जो वाकई में परेशान करने वाला है। तो ये बातें कहीं ना कहीं बहुत परेशान करने वाली। हम जुड़ रहे हैं हमारी सहयोगी उमा सुधीर के साथ, जो हमारे साथ जुड़ गई हैं। उमा, ये जो आंकड़े आपने भेजे, ये हमने देखे, ये वाकई में चिंता पैदा करने वाले हैं। और अभी यही बात उमा हम कर रहे थे यहाँ पर हर्षा से भी, क्योंकि कोटा में भी सिर्फ इन ढाई महीनों में इस साल ही पांच आत्महत्याएं जो हैं वो अब तक हो चुकी हैं। क्या कुछ किया जा रहा है और इस मामले में क्या जानकारी निकलकर सामने आई है?
अदिति, आईआईटी तक पहुंचने से पहले मैं उन सालों की बात करना चाहूंगी चाहूंगी जो कोटा फैक्ट्री, जिस पर एक सीरियल भी बनी थी, जिसकी बातें, रियलिटी की जो बातें हर्षा बता रही थी, वही वाला मामला आंध्रा और तेलंगाना में अगर आप देखें तो बहुत सारे ऐसे कॉर्पोरेट स्कूल्स, कॉर्पोरेट चेन्स बने हुए हैं जिसमें यह प्रेशर न सिर्फ ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास में बल्कि छह छठी क्लास से ही शुरू हो जाती है। वहीं पे लोग अपने बच्चों को दाखिला कर देते हैं और इन फैक्ट्रीज में हमने जैसे पहले भी रिपोर्ट किए हैं, बच्चों को छह बजे सुबह उठना पड़ता है और एक ब्रेकफास्ट ब्रेक मिलता है, घंटे एक भर का लंच ब्रेक मिलता है और शाम को एक टी ब्रेक और फिर रात के ग्यारह बजे तक उनको पढ़ना पड़ता है। और जैसे हर्षा बता रही थी, अगर एक टेस्ट में आपके मार्क कम हो गए तो आपको डिमोट किया जाएगा क्लास में, पब्लिक ह्यूमिलिएशन होती है आपकी, और प्रेशर इतना ज्यादा, एक प्रेशर कुकर एटमॉस्फेयर जैसे कोटा का हर्षा ने बताया, ये रियलिटी बहुत सारे ऐसे कॉर्पोरेट कॉलेजेस में जो इनफैक्ट एडवर्टाइज करती है कि हमारे रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया है, आईआईटी में इतने सारे नंबर हमारे बच्चों के आए हैं, आईआईटी में आए हैं या नीट में आए हैं, वो एडवर्टाइजिंग भी करते हैं और उससे भी प्रेशर बढ़ता है पेरेंट्स में कि अगर हम हम अपने बच्चों को इस एटमॉस्फेयर में डाल देंगे, दो साल या चार साल ये लोग काम कर लेंगे तो इनकी जिंदगी बन जाएगी। यही एक थिंकिंग रहती है पेरेंट्स की, जिसकी वजह से वो बच्चों को यहाँ पे डालते हैं। और जो एडवर्टाइजमेंट्स भी आते हैं कि अगर आप बच्चों को हमारे पास भेजेंगे तो आपको ये फायदा होगा कि आपका बच्चा आईआईटी में रैंक लेके आएगा। ये बच्चे ऐसे एक प्रेशर कुकर माहौल से आईआईटी पहुंचते हैं और आईआईटी के हैदराबाद के डायरेक्टर जो मिस्टर मूर्ति हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दिया कि ऑलरेडी वो इतने प्रेशर कुकर एटमॉस्फेयर से आते हैं कि जब आईआईटी या फिर नीट को वो एंटर करते हैं तो एक तरह से थोड़ा बहुत रिलैक्स हो जाते हैं और जब थोड़ा रिलैक्स करते हैं तो वो बहुत जल्दी पा लेते हैं कि वो कोप नहीं कर पाते हैं और उसकी वजह से उनके बैकलॉग्स जो हैं बढ़ते रहते हैं और उन पर प्रेशर भी बढ़ जाता है। और जैसे आपने कहा ओबीसी की बात या एससी की बात, एसटी, ऐसे जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं वैसे छात्र भी बहुत सारे आईआईटीज में आते हैं, रिजर्वेशन के दौरान भी आते हैं। जैसे हमने देखा फरवरी में सोलंकी जो एक स्टूडेंट था आईआईटी बॉम्बे में, और उन्होंने सातवें मंजिल से चलान लगा दी थी और अपनी मौत की ओर उन्होंने चलान लगा दी थी और उसमें भी एक इंक्वायरी बिठाई दी गई थी कि क्या एससी एसटी के छात्र या ओबीसी के छात्र ज्यादा है इन सुसाइड्स में। और आपने भी आंकड़े बताया कि अठारह, चौंतीस में से अठारह ऐसे ही सेक्शन से आते हैं, क्योंकि अगर वो कोप नहीं कर पाते हैं तो उनको सपोर्ट स्ट्रक्चर की भी जरूरत है। आईआईटी का मद्रास में जो घटना घटी है उसमें बीस साल का एक लड़का इलेक्ट्रिकल इंजीनियर था, इंजीनियरिंग पढ़ रहा था, वो एक बस कंडक्टर का बेटा है, कड़प्पा आंध्र प्रदेश, यानी कि बहुत ही मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आता था, लेकिन उनकी इतनी ख्वाहिश और ये बच्चा भी ब्राइट था और वो वहां पे पहुंच गया। लेकिन वहां पहुंचकर कोविड के दौरान भी शायद उसके जो एक सोशलाइजिंग जो स्किल्स है वो भी अफेक्ट हुए, वही आईआईटी के मद्रास के डायरेक्टर ने भी कहा, और उस वजह से वो उसके बहुत सारे बैकलॉग्स थे, पेपर्स थे, और वो क्लियर नहीं कर पाया और शायद इसी वजह से उसने अपनी जान आज ले ली। और आईआईटी मद्रास का अब कहना है कि वो ऐसे मेजर्स बहुत करने वाले हैं जिनसे प्रिपरेशन होगा कि ऐसे बच्चों को सपोर्ट स्ट्रक्चर्स दिए जाए, उनको कुछ एकेडमिक सपोर्ट भी दिया जाए और डिस्क्रिमिनेशन से भी बचाया जाए, ताकि ऐसे मामले आगे कम से कम हो या फिर ना हो।
बिल्कुल उमा, बिल्कुल उमा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो यहाँ पर हम यही गुजारिश कर सकते हैं उन छात्रों से जो कहीं ना कहीं प्रेशर फील करते हैं, जो दबाव में आते हैं, कि सिर्फ यहीं तक ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी इससे बहुत ज़्यादा बड़ी है और हमें उसकी ओर देखना चाहिए। अगर कभी किसी चीज़ में आप फेल हो जा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरी ज़िंदगी में फेल हो गए, ये सिर्फ एक हिस्सा है, पढ़ाई लिखाई जो एक हिस्सा है, आप आगे बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो होते हैं, लेकिन इस तरह से अपनी ज़िंदगी ले लेना कोई भी समाधान नहीं है। तो Badi Khabar में फिलहाल हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। आगे आपको दिखाएंगे अपनी मांगों को लेकर किसानों ने कहां पर खोला है मोर्चा और कहीं महापंचायत तो कहीं पैदल मार्च। तो अब बात करते हैं किसानों की जो देश के अलग अलग राज्यों में परेशान हैं और अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतरे हुए हैं। उत्तर प्रदेश के किसानों की तस्वीरें सबसे पहले हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, जहां पर गन्ने का जो समर्थन मूल्य है वो घोषित न किए जाने और आलू के दाम न मिलने जैसे कई मुद्दों को लेकर पश्चिमी यूपी में लगातार किसान महापंचायतें हो रही हैं। पहले राकेश टिकैत ने मुजफ्फरनगर में महापंचायत की और फिर आज मेरठ में भारतीय किसान यूनियन की महापंचायत हुई। भारतीय किसान यूनियन ने 20 मार्च को संसद के सामने धरने का अब ऐलान कर दिया है। आलू और गन्ने का समर्थन मूल्य किसानों की यहां पर सबसे बड़ी मांग है। और अब महाराष्ट्र के किसानों की बात करते हैं। महाराष्ट्र सबसे बड़ा उत्पादक है प्याज का हमारे देश में और यहाँ पर जो प्याज किसान हैं वो सबसे ज़्यादा परेशान चल रहे हैं, क्योंकि उनका प्याज जो है वो बमुश्किल दो से सात रुपए किलो उसके दाम उन्हें मिल पा रहे हैं, यानी कि वो अपनी लागत तक नहीं निकाल पा रहे हैं। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं हम जो नासिक से मुंबई तक कूच कर रहे हैं किसान, अपनी समस्याओं पर ध्यान दिलाने के लिए किसान मुंबई में पहुंचकर आज़ाद मैदान पर धरना भी देंगे। इन मांगों में जो प्याज पर एमएसपी है, कृषि उपज के लिए उचित मूल्य है, ये तो है ही, साथ में जो बिजली के बिल है उसकी माफी की भी मांग ये किसान लगातार करते आ रहे हैं और फसलों को नुकसान समेत कई मुद्दे ये किसान यहाँ पर शामिल कर रहे हैं। हजारों की संख्या में किसान मुंबई की तरफ कूच कर रहे हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस शांतिपूर्ण तरीके से किसानों का और ये कितना संगठित होकर ये मार्च निकाल रहे हैं और अपना आंदोलन जो है आगे बढ़ा रहे हैं। सरकार और किसानों के शिष्टमंडल के बीच होने वाली बैठक भी रद्द हो गई है। किसानों का कहना है कि राज्य सरकार के प्रतिनिधियों को पैदल चल रहे किसानों से मिलकर बातचीत करनी चाहिए और समाधान निकालना चाहिए, क्योंकि जो सरकार ने तीन सौ रुपये क्विंटल की सब्सिडी की बात की थी वो किसानों को नामंजूर है, उससे वो नाखुश हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे थे कि किस तरह से हम किसानों की तस्वीरें आपके सामने रख रहे हैं कि क्या कुछ हुआ, लेकिन इन्हीं तस्वीरों के साथ अब हम आपको छोड़ जा रहे हैं और Badi Khabar में आज इतना ही। नमस्कार।